हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel chopra education और मैं हूं Harsahay Chopra. दोस्तों, JIPMER इंडिया की तीसरी सबसे बड़ी मेडिकल एग्जाम है। एमबीबीएस के अलावा भी इसमें 14 प्रकार के कोर्सेज करवाए जाते हैं जो सारे ही अच्छे कोर्स हैं। तो JIPMER द्वारा जो कोर्सेज करवाए जाते हैं उस कोर्सेज की उन कोर्सेज की Fees बहुत ही कम है। तो इस Video में मैं आपको बताऊंगा कि ये कौन-कौन से कोर्सेज हैं, इनकी Seat कितनी है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, इनके कोर्स की Fees क्या होगी और इनके लिए अप्लाई कैसे करें। तो Video शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर दें, Video को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो दोस्तों, JIPMER पुडुचेरी द्वारा तीन प्रकार के कोर्सेज करवाए जाते हैं। सबसे पहले है इसमें bsc nursing, उसके बाद में bachelor of audiology and speech language pathology जिसे बीएसएलपी कहा जाता है। ये कोर्स करने के बाद आप अपने नाम से पहले डॉक्टर भी लगा सकते हैं। इसके बाद में तीसरा कोर्स है BSc allied health sciences courses हैं ये। इसमें टोटल 12 प्रकार के कोर्सेज हैं। ये देख सकते हैं कि कौन-कौन से 12 प्रकार के कोर्सेज हैं इसमें, ये दिए हुए हैं नेम इसमें। इसके बाद में हम इन कोर्सेज का ड्यूरेशन देखें तो bsc nursing कोर्स 4 साल का कोर्स है और 1 साल की इंटर्नशिप है इसमें। इसके बाद में baslp course भी 4 साल का है और 1 साल की इंटर्नशिप है। इसके बाद में BSc allied health courses की बात करें तो इसमें टोटल 3 साल के कोर्सेज हैं और 1 साल का इंटर्नशिप है इसमें। इसके बाद में इनकी Seat मैट्रिक्स की बात करें तो bsc nursing के लिए टोटल 75 Seat हैं, उसमें 8 Seat मेल कैंडिडेट के लिए हैं और 67 सीट्स फीमेल कैंडिडेट के लिए रिजर्व हैं। इसके बाद में बीएसएलपी के लिए 4 Seat हैं और जो BSc allied health sciences courses हैं उनके लिए 74 Seat रिजर्व हैं इसमें। इसके बाद में ये टोटल देखते हैं तो 153 सीट्स हो जाती हैं सभी कोर्सेज के लिए। इसमें 5% Seat पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट्स के लिए रिजर्व हैं। अभी इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें इसमें तो इसमें इंडियन नेशनल कैंडिडेट होना चाहिए और इसमें एज है वो 70 इयर्स होनी चाहिए। जिस साल आप एग्जाम देते हैं उसी ईयर के 31 दिसंबर को 17 इयर्स कंप्लीट हो जाना चाहिए इसमें। इसमें मैक्सिमम एज का कोई लिमिट नहीं है। इसके बाद में जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो 10+2 पास होना चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश सब्जेक्ट में। इसके बाद में हम बात करें कि इसका जो पेपर पैटर्न, एग्जाम एंट्रेंस का जो पेपर पैटर्न है वो कैसा रहेगा, तो इसमें टोटल इंग्लिश मीडियम में ही एग्जाम होगा और इसमें 100 एमसीक्यूज आएंगे, फिजिक्स के 20, केमिस्ट्री के 20, बायोलॉजी के 40, इंग्लिश लैंग्वेज के 10 और एलक्यूआर के 10, इस प्रकार से टोटल 100 क्वेश्चन आएंगे। इसमें जो क्वेश्चन होंगे वो 11th और 12th बेस के हायर सेकेंडरी यानी कि 10+2 एग्जाम लेवल के क्वेश्चन होंगे इसमें।
इसके बाद में इसके एग्जाम सेंटर की बात करें तो इसके टोटल सात एग्जाम सेंटर हैं जहां एग्जाम कंडक्ट करवाई जाएगी। वो है चेन्नई, कलकत्ता, मुंबई, न्यू दिल्ली, पुडुचेरी, त्रिवेंद्रम और विजयवाड़ा। इसमें पहले आओ पहले पाओ का सिस्टम है। आप पहले फॉर्म भरोगे एग्जाम सेंटर में, अगर सीटें खाली होंगी तो आपको पहले वहां मिल जाएंगी। इसके बाद में आप एग्जाम सेंटर चेंज नहीं कर सकते किसी भी कंडीशन में। इसके बाद में इसका Fees स्ट्रक्चर देखें हम तो इसमें एडमिशन जो bsc nursing और बीएसएलपी के लिए जो Fees स्ट्रक्चर है वो एडमिशन Fees पच्चीस सौ रुपये है, एकेडमिक Fees बारह सौ रुपये है, JIPMER स्टूडेंट एसोसिएशन Fees जो पर एनम है वो एक हज़ार रुपये है, लर्निंग रिसोर्सेज Fees चार हज़ार रुपये है। इस प्रकार से टोटल जो bsc nursing कोर्सेज के लिए Fees है वो नौ हज़ार एक सौ साठ रुपये है और बीएसएलपी के लिए आठ हज़ार नौ सौ दस रुपये है। इसके बाद में जो BSc allied health sciences courses हैं उनके लिए टोटल Fees एडमिशन Fees पच्चीस सौ रुपये है, एकेडमिक Fees बारह सौ रुपये है, JIPMER स्टूडेंट एसोसिएशन Fees हज़ार रुपये, लर्निंग रिसोर्सेज Fees तीन हज़ार है। इस प्रकार से सात हज़ार नौ सौ दस रुपये Fees है इनकी। अभी हम Hostel Fees की बात करें तो Hostel Fees में एस्टेब्लिशमेंट Fees छः हज़ार रुपये है, Hostel कैंप कासन डिपॉजिट में पाँच हज़ार रुपये है जो साल में एक ही बार ली जाती है, और Hostel मैस डिपॉजिट तीन हज़ार रुपये। इस प्रकार से टोटल फर्स्ट ईयर के फोर्टीन थाउजेंड रुपीज़ Fees है, लेकिन नेक्स्ट ईयर के इसमें Hostel कासन मनी डिपॉजिट है वो लेस हो जाते हैं और नौ हज़ार रुपये आपके Fees लगती। हम बात करेंगे कि इन कोर्सेज में एडमिशन कैसे लें और इनके रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट होंगे। तो दोस्तों bsc nursing कोर्स में एडमिशन के लिए एनटीए ने कहा है कि ये नीट स्कोर पर होगा इस साल NEET 2021 के लिए। बाकी कोर्सेज के लिए JIPMER अपना अलग से एग्जाम कंडक्ट करवाएगा। इसके रजिस्ट्रेशन अप्रैल मई में स्टार्ट हो जाएंगे और जून जुलाई में इसकी एग्ज़ाम होने की संभावना है। तो जैसे ही ये रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे और इसके बारे में कोई अपडेट मिलेगी तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। JIPMER में एमबीबीएस एडमिशन के लिए मैं आपको बता दूं कि ये नीट स्कोर पर होता है। नीट का रिजल्ट आ जाने के बाद आपको एमसीसी की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करना है और वहां से काउंसलिंग करवाकर JIPMER में एमबीबीएस कोर्स के लिए एडमिशन लेना है। JIPMER एक रेपुटेड इंस्टीट्यूट है। इसके दो कैंपस हैं, पुडुचेरी और कराईकल। दोनों ही कैंपस में इंफ्रास्ट्रक्चर, फैकल्टी, फैसिलिटी बहुत ही अच्छी है। पुडुचेरी का कैंपस कराईकल की बजाय पुराना कैंपस है, काफ़ी बड़ा कैंपस है। इसमें यूजी कोर्सेज के अलावा पीजी कोर्स भी करवाए जाते हैं। तो दोस्तों मैंने इस Video में आपको JIPMER के बारे में पूरी जानकारी दे दी है और जैसे ही इसके बारे में कोई अपडेट मिलेगी तो मैं आपका इन, आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। अगर आपका भी सपना JIPMER में एडमिशन लेने का है तो आपको भी स्टडी करनी है, इसमें टॉप स्टूडेंट एडमिशन लेते हैं। इसमें काफ़ी अच्छे मार्क्स पर एडमिशन होता है, तो आपको भी स्टडी बहुत ही अच्छी तरीके से करनी है अगर आप एमबीबीएस में एडमिशन लेना चाहते हैं तो। बाकी कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो एग्ज़ाम की बाकी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसके बारे में मैंने सब कुछ बता दिया है, आप उसके हिसाब से अपने आप को प्रिपेयर करें। बाकी अपडेट के साथ में मैं आपसे फिर मिलूँगा, तब तक के लिए जय हिंद।